हेलो दोस्तों स्वागत आपका माय फार्माटिप्स यूटूब चैनल पर आजम सुड़ों में ले मॉल स्पास सस्पेंशन के बारे में पुरी जान कर लेने वाले ले मॉल स्पास सस्पेंशन का मुक्यतों पुएक बुकार की समस्या दूर करने में किया ज़ता है आए इस सस् वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को लास्टिक ज़रों देखें लिपोर्ड हेल्थ केर कंपनी का ये 60 ml का सस्पेंशन आपको किसी मेडिकल स्टोर पर 20 रुपे में आसानी से मिल जाएंगा बात करते हैं इसमें मुझूद कंटेंड के बारे में लिमॉल स्पास सस्पेंशन में मतलब 5 ml की सस्पेंशन की मात्रा में पैरसेटमॉल आईपी 125 mg मेफेनेमिक आइसीड आईपी 300 mg ये गंटेंस समोष्ट है इसमें मुझूद मेफेनेमिक एसीड इस नॉन स्टेरड एंटी इंफ्लमेंटरी ड्रग है ये बाड़ी में उन केमिकल मैसेंजर को करने का काम करता ऐसे बुखार का कारण बंते इस सस्पेंशन की योजिस की डॉक्टर से किन की समस्या हम इस मुझून को बुखार की समस्या सिरदर्द की समस्या दात का दर्द, सर्दी, मास्पेशों का दर्द, जिसे हम मस्कुलार पेन कहते, कान में दर्द, सर्जरी के बाद होने वाला दर्द, आधा सिर्दर्द, जोडों का दर्द, या फिर किसी आन्य प्रकार का दर्द दूर करने के लिए डॉक्टर इस सस्पेंशन का इस्तमाल करते बात करते हैं इस suspension की डोसिस की आप अपनी समस्य बता कर इस suspension का डोस अपने डॉक्टर या फार्मसिस से पूछ ले यह बच्चों का suspension वने के वाज़े से इसे हमेशा अपनी डॉक्टर की सला से इस्तमार कीजिए चार से आठ साल उम्रा के बच्चे ये सस्पेंशन फाई एमेल दिन में दो बार ले सकते साइड इफेक्ट इस सस्पेंशन के इस्तमाल से होने वारे दिश्परना यदि आपकी बच्चों को इस सस्पेंशन में मुझूद कंटेंस एलर्जी है तो उन्हें बताएगे कुछ साइड इफेक्ट हो सकते है यदि उन्हें बताएगे कुछ साइड इफेक्ट महसुस हो तो आप तुरूंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें इस suspension के इस्तमाल से उल्टी, मितली, चक्कराना, इल्याक्य होना, सास फुलना ये कुछ side effect हो सकते हैं Precaution इस suspension को यूज करते समय सावधनिया अगर आपके बच्चे को इस suspension के इस्तमाल से कोई side effect होता है या फिर उन्हें इस suspension में मुझूद contains allergy तो आप इस suspension का यूज न गरे अगर आप अपने बच्चे को पहले से कोई अन्य suspension या medicine दे रहे हो तो उसकी सुचना अपने डॉक्टर या pharmacist को आवशे दे इस वोजे से इस suspension का drug interaction या overdose होने की समवाना कम होती है इस suspension को इस्तमाल करने से पहले इसे अच्छी तरह से शेक करें और बाद में ही अपने बच्चे को पिलाए अगर आपकी बच्चे को लिवर से जुड़ी कोई समस्या हो तो इस suspension का इस्तमाल अपने डॉक्टर के सला क्या अनुजारी कीजिए दोस्तो अगर आप कुछ वीड़ों से helpful information मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और माय फार्माटिप्स यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसेन रोज मिलते रहेंगे थैंकि फॉर वाचिंग दिस वीडियो